Ethnocentrism and multiculturalism. Ethnocentrism जो है ये एक तरह का मुबालगा, एग्जैजरेशन है। इसमें आप जब बहुत सेंटर्ड होते हैं ना अपने कल्चर में और अपनी एथनिसिटी में और अपनी जो आपकी रेस है, नस्ल है उसमें, तो आप दूसरी एथनिक, नेशनल और कल्चरल ग्रुप्स के बारे में कोई जजमेंट करते हैं, जो लोग जो हैं उनकी आउटलुक को क्रिटिसाइज़ करते हैं। ये हमारी परसेप्शन को नैरो कर देता है दूसरे ग्रुप्स के बारे में, फ़लाँ तो तो ऐसे करते हैं, फ़लाँ इलाके के रहने वाले ऐसे करते हैं, और इस पर जोक्स भी हैं, हम अक्सर इसको बहुत इस्तेमाल करते हैं। ये एक तरह का बायस है, ये रियलिटी को डिस्टॉर्ट करता है। किसी भी मुल्क में, किसी भी कल्चर में सब लोग एक जैसे कहाँ होते हैं, लेकिन हमने कुछ स्टीरियोटाइप्स बनाए हुए हैं। एथनोसेंट्रिक का मतलब ये है कि आप अपनी कल्चरल मेजॉरिटी के हिसाब से किसी को जज कर रहे हैं, उसकी पोजीशन पे नहीं, अपनी पोजीशन पे खड़े होके। मसलन आपको एक वाइट इंसान है और वो एक अफ्रीकन को कह रहा है गो बैक टू अफ्रीका, उसको कह रहा है गो बैक टू मैक्सिको। ये जो चीज़ है ये हमने भी फेस की। जब हम इंग्लैंड गए तो आई रियलाइज के लोगों के दरवाज़ों पे वो लिख देते थे पाकी, पी ए के आई, जिसका मतलब था पाकिस्तानी, तुम यहाँ क्यों आए हो, क्या करने आए हो। बड़ा अनवेलकम वो फैमिलीज वहाँ फील करती थी। और पहले भी कोई इरादा नहीं था, लेकिन ये देख के हमारा फैसला ये था बतौर फैमिली के कि हम पढ़ने के लिए आए हैं, पढ़ के जाएंगे वापस, हम अपने मुल्क के प्राउड शहरी हैं। I am proud to be a Pakistani, that's a green passport I hold, मेरा मुल्क है, मेरा घर है। जहाँ पे हम सेकंड रेट शहरी हैं, जहाँ वो आपको ऐसी बातें कभी कभी, सब नहीं, सब एक जैसे कभी भी नहीं होते, बहुत मोहब्बत करने वाले दोस्त, अपने घरों के दरवाजे खोलने वाले लोग, आपको एक्सेप्ट करने, अगर आप रोज़े से हैं आपके सामने खाना नहीं खाते कि आपका रोज़ा है, जब आप खाएंगे तो हम खा लेंगे। एक गोरे का आपके लिए ये करना वो भी है, लेकिन ये भी है। तो जैसे हमारे यहाँ हविस भी है, औरत की रिस्पेक्ट भी है, असॉल्ट भी है, प्रोटेक्शन भी है औरत की, बच्चे की, तो मिक्सचर था। लेकिन यह कि ये हमने खुद फील किया कि कई दफ़ा आपको लगता है कि वो कह रहे हैं कि जाओ अपने मुल्क को वापस। Multiculturalism जो है ये एक individual psychological and theoretical view है। आप बहुत से कल्चर्स को अडॉप्ट करते हैं, हर कल्चर की इक्वालिटी और नेशनल ग्रुप की इक्वालिटी को रिकग्नाइज और तस्लीम करते हैं। ये इस आइडिया को प्रमोट करता है कि हर कल्चरल ग्रुप को हक है कि वो एग्जिस्ट करे, अपने तरीके से ज़िंदगी गुजारे, अपने खाने खाए, अपने कपड़े पहने, जिस तरह डेवलप करता है करे, उसकी वैल्यूज़ और नॉर्म्स उसकी अपनी है और उसको रिस्पेक्ट करना चाहिए। ये सेल्फ अवेयरनेस में रूटेड है। इसके ज़रिए आप अपने आप से आगाह होते हैं, अपना आपका तजज़िया करते हैं। एथनोसेंट्रिसिज्म जो है वो जजमेंट को सपोर्ट करता है, जबकि Multiculturalism जो है वो यूनिटी को और लोगों के तनव्वो को एक्सेप्ट करना सिखाता है। और तमाम सिविलाइज सोसाइटीज़ जो हैं वो Multiculturalism को अपना रही हैं।